आर्शियम चालू हो गई सन 2000 में कंपनी चालू हो गई मैं नोकरी करता था मेरा बोस करता था कि आर्शियम से कपड़ा खरीदो जो पहले लाला की दुकान से कपड़ा खरीदे थे तो लाला अमीर बनता था अब आर्शियम की दुकान खरीदो तो आर्शियम से आप अमीर बनेंगे तो मैंने चार प्रस्न पूछे, पहला प्रस्न पूछा, आर्सियम का तो कभी नाम नहीं सुना, हिंदुस्तान लिवर का सुना है, डिक्जाम का सुना है, ओसियम का सुना है, रेमर्स का सुना है, सियराम का सुना है, आर्सियम का कपड़ा, कभी नाम नहीं सुना, तो उसने का हिंदुस्तान लिवर 120 साल पुरानी कंपनी है जिसका नाम है हिंदुस्तान युनि लिवर दुनिया के 180 कंट्री में काम करती है इंडिया में भी युनि लिवर काम करती है और इंडिया में वो इसका साबून का प्रड़क है उसका नाम है लक्स क्या नाम है लक्स साबून जो ह प्रेक्टर है ना वो इस तो रहाई के पास गया वह का बहन जी आप इतनी खुबसूरत हैं आप इतनी सुन्दर हैं बस आप एक महरबानी करो हमारा साबुन हाथ में ले लो और बोलो मेरे रूप का राज मेरे माबाप नहीं है यह साबुन है बस एक बार कहते हैं तो यह सुन राई को बताया सिर्फ एक लाइन बोलने का मिलेगा बीस करोड तो एस राई ने कहा इतने में तुम्हें अपने बाप को भी बदल सकती है हलो तो एस राई ने साबुन हाथ में लिया और बोला मेरे रूप का राज लक्स इंटरनेस्टनल तब से हमारे भाई और बहन वर रगणते जा रहे है रगणते जा रहे है कि इसवराय देजली जैसा क्लर होजाए गा कलर तो चोड़ो खरोचे आगई है पूरे स्रीर पर उस साबून को लगाना कर तुम सोच रहो कि साबुन पर एक कि तरह पा टेक्स होता है साबुन पे जी-स्टी वीजेबल टेx च् तो आठ रुपे टेक्स देकर आते हो एश्वुरया राई टेक्स हर सावुल पे कितना टेक्स आठ मुझे बात समझ भी आ गई मैंने का मेरे को नाम से मतलब नहीं है तो मैंने दूसरा प्रशन किया कि बैसाब तुमारी कंपणी तो कपड़ा बनाती है मैं तो कई पड़क खर आधाये है आने वाले समय में कई पड़क होंगे मेंने का कौन से पड़क होंगे तो नहीं का सुवे टोईलेट में जाओ के तो टोलेट करें आरसी में इसका प्रश को करऊ करो के आदारी प्रश्वार जबात शोगना चलो कि आटमादम में लजाब तो आप पांच आजमी कि जब इतने सारे 200 पड़क उसने बोले रहे तो तीन आज़ी तो खी की करके हस रहे थे और मैं एक नम सीरियसली सुन रहा था मैं सुन रहा था तो मैं यहां गया वो खी की करके घुटका खाके अभी भी 40,000 की नौकरी कर रहे है है इसे कहते है विजब जब मुझे पता दला क यह वो सकता है तो मैंने तुछे की कैसी है क्या पूछा कॉछने वाला बेवखव होता है मैं ने क्यों कै । कि कॉलन कोचने का सब्जट नहीं कُलदी nya करके चेक करने का सब्जट है हलो विए हमारी बेहने सब्जी मंडी में जाकर बोलती है सबजी वाली से सब्जी ताजा फूशति के नहीं पूशति तो सब्राइक बूलती है और चार दिन पुरानी है ना का बोलती यह जब वो पूशते क्यों युद्स अंसर ही आपको पता फिर भी पूश रहें इससे अच्छी को हो ही नहीं सकती लेकिन दो बिसकिट हब। नो रुपे से नंकिल लेकर खा कर देख लो अगर नो रुपे नहीं है तो एक रुपे का सेलबू का पहुच लो ना कर देख लो पूछ कर क्या मिलेगा कुछ भी नहीं मिलने वाला बेवकूपी है इसलिए मैलोडी खाओ खुज जान जाओ जो भी करना है खुज चेक करना है ये पूछने का सब्जेक नहीं है आर्षिम जोइन करने से पहले लीजे डिस्किट का पेकिट और खा के दीजे गुट डोड का इस्ताल लगा है गुट डोड आर्षिम का वो पूड़क है मेरे भाई 100% pure vegetarian उन लोगों के लिए बना है जो 100% non-wage vegetarian है एक ऐसा पुड़क निकाला क्योंकि वेज और non-wage के क्या नुकसान है मैं आपको बताता हूँ दुनिया में अभी जितने भी रिशाफ चल रहे है वो चल रहे है non-wage खाने के दुष्प्रभाव जब red meat आप खाते है तो red meat के इतने सारे दुष्प्रभाव है जो science ने खोज निकाले हज़ारों तरह की बीमारिया आपके सरीर में पैदा करता है लेकिन हम उसका खाते है test की वज़े से हम खाते है protein की वज़े से दो मात्रा में बहुत अची चीज़ होती है test भी बहुत होता है protein भी बहुत होता है लेकिन उसके चक्कर में कई बीमारिया भी हमारे सरी में आती है FMC Corporation America के साथ collaboration करके Beyond meat जैसी कंप्रियों के साथ collaboration करके RCM business एक ऐसा प्रग लेकर आई जो 100% pure vegetarian है लेकिन अगर किसी भी non-wage आज़ भी को बिना बता कि खिला दे तो वो पता ही नहीं लगा सकता कि ये wage है कि non-wage और वो खा कर मस्त हो जाएगा अब इसका फाइदा क्या हुआ protein उससे ज़्यादा मिल गया और 100% pure wage मिल गया सरीर को बिमारियों से दूर मिल गया और मज़े की बात है कि company ने आज एक demo stall लगाई है बात company ने demo stall लगाई है एक diet 1500 रुपे में पढ़ती है सवासों से 1500 रुपे में पढ़ती है जब आप गरबे बनाते हैं लेकिन company आपर एक subsidiary rate में आपको एक product available कराती है चाबल के साथ curry जब आप वेज करी खाएंगे तो चाबल के साथ उसे मिलेगी और ओप मिलेगी कर पचास रुपे में आज का खाना इसी को खाईए और आप पता लगाईए कि इस खाना खाने के बाद क्या होगा लेकिन आपके लिए फ्री में वो काम रखा है पचास रुपे मातर आपको चाड़ देना तो quality खाओ फुछ जान जाओ जब तक quality आप यूज नहीं करेंगे तब तक पता नहीं चलेगा आप जब वो नोन वेज की करी खाएंगे जो 100% vegetarian नहीं तो आपको पता चलेगा कि RCM की quality क्या है आज खाके जरूर जाना दीमाग मत लगा quality की बारे में प्रस्टिंग पुछा तो मैंने चोटे में में प्रस्टिंग किया भाई साब rate क्या rate ज़ादा तो नहीं है क्या पुछा शट सो रुबे का भी आता है शट तीन हजार का भी आता है शट के नाम से rate decide नहीं होती शट में जो quality है उसके नाम से rate decide होती है हलो सभी कराव फिडिकार वहीं एक कार दो लाग रुपे की है यहां से आप पटना जाओ एक दो लाग की कार लेकर यहां से पटना जाओ तो कार इसी automatic होती कि सोकर उसके काम नहीं करते साला पटना जाओ तो तक पुरे सरीर की automatic मसाज हो जाती है आँ तीन दिन तक फिर सोना पड़ता है और वो कार है ना automatic tape record वाली कार होती है जिसमें tape record एक दम बंद होती है लेकिन जो ही speed breaker पर जटका लगता है कार का ठंग मेरे अंगने में गाना चलो होता है automatic और गाना चेंज भी कब होता है जब एक जटका और लगता तिर गाना चेंज़ एक कार है दो लाग की और एक कार आती दो करोड की दो क्रोड की कारना मालिक की सकल पेचानती है और वो गेट यू नी खुलता है वो गेट यू खुलते है टाक मालिक जब कार में बैठता है तो उसमें temperature control नहीं करना पड़ता आपके सरीर का temperature जो ही सीड़ पर जो sensor लगे है उसके पास जाता है वो automatic आपके temperature को control करते हुए AC भीनी भीनी चालू कर देना चालू करता है और भाई उसका studio system इतना powerful होता है कि जिस गाने से सबसे ज़्यदा नफरत है ना वही गाना जब उसके अंदर चलाओ तो यसे लगता है जिसे प्रेमी का गाना गा रही है और भाई उसके अंदर मसाजर लगेवे हैं ना मसाजर बेड़ते ही स्रीर की आगकी मसाज होने चालू होती है ऐसे मसाज करती है वो मसीन जैसे बीबी टांगे दबा रही है हाथ दबा रही है आदमी कब जाकर बॉम में पहुंझ जाता है पता ही नहीं चलता एक कार दो करोड थी एक कार दो ला तो एक शाना आद भी मुझे कहता है बहुत सारे दिमागदार आद भी मिलेंगे भी बाहर आपको वो प्रस्ट पुछेंगे कार तो कार है जब कार में दोनो कारे में अगर आप पटना ही पहुँच रहे हैं दो करोड लेने का क्या फाइदा हलो इसे शाने मिलेंगे हैं न क्या फरक मड़ता है पंदरा मिट का दो करोड ज़्यादा दिया जा सकता है क्या इसी इसी बाते करेगा करेगा कि नहीं मेरे कार लाया हूँ तो इसने कार लाने का क्या फाइदा मेंने का भाई साफ पटना जाते hai Więc ऑम सकते अरभा नहीं चलता इसा करके क्या फाइदा हुआ सालड करोंड लगाया और पटा ही नहीं चलता कम से कम इंटकर लाता तो पता चलता हाँ is